नमस्कार, मैं vikram singh। आज की क्लास One Shot रिवीजन रासायनिक बलगतिकी से। आप लोगों ने दो One Shot ले, ले लिए हैं, यानी चैप्टर 1 और चैप्टर 2 का, विलयन और इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का। मैंने आपको NOTES में सब कुछ दिया है, ध्यान रखिएगा, ताकि आप कैसे फटाफट रिवीजन कर सकें, क्योंकि जब तक रिवीजन नहीं करेंगे तब तक आप कभी भी अच्छे मार्क्स नहीं ला सकते। तो सबसे पहली बात यह होता है कि भाई बोलते हैं ना कि, आ, रिवीजन, आ, क्या बोलते हैं, रिवीजन ही डिवीजन है, तो कैसे ये पॉसिबल हो पाता है? तो इसके लिए हमें करना पड़ता है कि ऐसे शॉर्ट्स, अ, क्लास लेने चाहिए कई बार, जिससे क्या होता है कि एग्जाम में जाने से पहले एग्जाम में किस किस तरह के प्रश्न आएंगे या किस तरह से हम उनके उत्तर दे पाएंगे, ऐसे हमारे कॉन्सेप्ट कितना क्लियर है, किन किन टॉपिक को हमें और कई बार देखना चाहिए, ये सारी बातें इसमें आती है और वो आप करते जा रहे हैं। बेटा मैं आज दे रहा हूं आपको रासायनिक बलगतिकी का One Shot. सब तैयार हैं? बोलिए। तो भाई मैं एक बार बोलता हूं, जब रिवीजन होता है या One Shot रिवीजन होता है तो थोड़ी फास्ट चलता है क्लासेस, और जब फास्ट होता है तो आपको करना क्या चाहिए, उस टाइम पे आप बिल्कुल कॉपी और पेन एक तरफ रख छोड़ दीजिए, उसकी जरूरत नहीं है, बस फोकस करिए कि क्या-क्या चीजें हैं। ये क्लास आप लास्ट में एक बात हमेशा याद रखिएगा, ये लिंक जो है अपने पास सेव करके रखिए किसी जगह पे, और जब भी आपको एग्जाम में जाना हो उससे पहले 2 या 3 बार इस क्लास को जरूर देख लें, इससे आपकी तैयारी अच्छी हो जाएगी, मजबूत हो जाएगी। चलिए साहब अब बात करते हैं। मैंने यहां पर एक लाइन और लिखा है, आपने देखा होगा, विथ NOTES, यानी कि NOTES के साथ। रासायनिक बलगतिकी क्या है, यहां से शुरुआत करते हैं बच्चों, बिल्कुल ध्यान से देखते जाइएगा और हम आगे बढ़ते जाते हैं। तो चलिए सबसे पहली बात है रासायनिक बलगतिकी है क्या चीज। रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत अभिक्रिया की दर एवं क्रियाविधि का अध्ययन किया जाता है। रासायनिक बलगतिकी क्या है? रसायन विज्ञान की वह शाखा जिसमें महत्वपूर्ण बात है अभिक्रिया की दर और क्रियाविधि का अध्ययन किया जाता है। परिभाषा हो गया, अभिक्रिया की दर और क्रियाविधि का अध्ययन किया जाता है, रासायनिक बलगतिकी कहलाता है। यह हमारी इसकी परिभाषा है रासायनिक बलगतिकी का, और यहां पर इस बात का हमेशा ध्यान रखें। फिर बात करते हैं हम कि भाई सक्रिय मात्रा, इस शब्द का क्या मतलब होता है। आपने मोलरता पढ़ा होगा, एक लीटर विलयन में, एक लीटर विलयन में उपस्थित उस पदार्थ की मोलों की संख्या उसकी सक्रिय मात्रा कहलाती है। एक लीटर में पदार्थ के मोलों की संख्या को उसकी सक्रिय मात्रा कहते हैं। सक्रिय मात्रा क्यों? क्योंकि हम मोल के आधार पर अणुओं की संख्या या कणों की संख्या का निर्धारण करते हैं, और इस सक्रिय मात्रा को दर्शाने के लिए हम लोग ब्रैकेट लगाकर दर्शाते हैं। जैसे मैं अगर कहता हूं कि एक रिएक्शन मेरे पास है A plus B gives C plus D, तो मैं इसकी सक्रिय मात्रा, इसकी सांद्रता को कैसे दर्शाऊंगा? एक्टिव मास, सक्रिय मात्रा, तो ए कितनी मात्रा में है, उसकी मोलरता कितनी है, ब्रैकेट लगा करके ए, बी कितनी मात्रा में है, स्क्वायर ब्रैकेट बी, सी कितनी मात्रा में है, स्क्वायर ब्रैकेट सी, डी कितनी मात्रा में है, स्क्वायर ब्रैकेट डी। इस तरह से हम दर्शा सकते हैं कि इसको हम इस रूप में दर्शाएंगे। जब किसी भी पदार्थ का, जैसे बी की सक्रिय मात्रा की बात करूंगा तो बी की सक्रिय मात्रा कितना होगा, बी का मोलों की संख्या, बी की मोलों की संख्या बाय वी इन लीटर। तब हम इसे हम इस फॉर्मूले को लिख सकते हैं, active mass of B is equals to W B into thousand by M B into V. यहां पर एम एल में है क्योंकि ऊपर मैंने थाउजेंड लगा दिया, सीधा सा मतलब है। तो ये इस फॉर्मूले पे हम काम कर सकते हैं। तो कौन क्या चीज है आपको क्लियर होगा। ये बी का द्रव्यमान, ये बी का एम, एम यानी अणुभार, बिल्कुल जैसे आपने विलयन में पढ़ा था बिल्कुल वही है और कुछ नहीं है इसके अलावा। चलते हैं भाई साहब दूसरी बातें, रासायनिक अभिक्रिया की दर। रासायनिक अभिक्रिया की दर को कैसे निकाला जाता है, कैसे ज्ञात किया जाता है? रासायनिक अभिक्रिया की दर होता है इकाई समयांतराल में अभिकारक अथवा उत्पाद की सांद्रता में परिवर्तन। इकाई, अच्छा लिखा ही हुआ है तो मैं नहीं लिखूंगा। इकाई समयांतराल में अभिकारक या उत्पाद की मोलर सांद्रण में परिवर्तन कहलाता है अभिक्रिया की दर। यानी एक सेकंड में कितना अभिकारक की सांद्रता में परिवर्तन हो जाता है या उत्पाद की सांद्रता में परिवर्तन हो जाता है। अभिकारक की सांद्रता हमेशा माइनस में होगी, तो देखें हम यहां पर हम लिख सकते हैं अभिक्रिया की दर को हम स्मॉल are से दर्शाएंगे। तो अभिक्रिया की दर क्या होगा, अभिक्रिया की दर होगा, यहां पर देखिए अभिक्रिया की दर, तो अभिक्रिया की दर होगा परिवर्तन माइनस अभिकारक की सांद्रता, अभिकारक की सक्रिय मात्रा बटा इकाई समय अंतराल। या उत्पाद के लिए बोलें तो प्लस, तो प्लस लिखने की जरूरत नहीं है, तो ये उत्पाद की सक्रिय मात्रा परिवर्तन, इसी तरह से ताप, अ, क्या समय परिवर्तन। हम इसको किसी भी अभिक्रिया के लिए लिखें, अभिक्रिया मान लेते हैं ये है, तो उसके लिए क्या होगा, ए टू बी है या फाइव सी है या सिक्स डी है, तो उस स्थिति में अभिक्रिया की दर क्या निकलेगा, जरा देखिए, ये उत्पाद है वो अभिकारक, ये अभिकारक है वो उत्पाद है, तब अभिक्रिया की दर होगा माइनस इसके लिए delta active mass of A by delta T, ऐसे प्रदर्शित करेंगे।
आर का मान इसके लिए निकाल, इसके आधार पर निकालेंगे तो क्या होगा, ये भी माइनस होगा, लेकिन वन बाई थ्री जो ये भाग होता है इसकी सक्रिय मात्रा के परिवर्तन को, को उस नंबर से भाग देते हैं, तो इसको भाग दे दिए तीन से, हाँ ये डेल्टा टी। इसी तरह से अगर उत्पाद की बात करें तो उत्पाद तो ये होगा one by five delta active mass of C by delta T, या इसके लिए होगा one by six delta active mass of D delta T. क्या आप सब एक क्लियर है आप लोगों को? बस यही छोटी छोटी बातें आपको आनी चाहिए और कुछ नहीं। तो भाई ये आपको करने आ चुका है, तो किसी भी रिएक्शन में आप इस बात का ध्यान रखिए। मान लीजिए एक रिएक्शन है मेरे पास, ये N2 plus three H two gives two N H three, तब उस स्थिति में क्या होगा, तब होगा R is equal to minus delta N two का एक्टिव मास, जैसा भाई अभिकर्मक सिर्फ ये नंबर चेंज होता है, तो वन माइनस होगा वन बाई थ्री डेल्टा ये पदार्थ है एच टू डेल्टा टी। इसी तरह से यहां पर ये पॉजिटिव होगा एक बटा दो डेल्टा पदार्थ है N H three by delta T. तो आपको लिखने आना चाहिए, यानी कि दर समीकरण आपको लिखने आना चाहिए किसी रिएक्शन को देख करके। चलिए साहब कैसे हम कर सकते हैं इसके बारे में मैंने बता दिया। तो अभिक्रिया की दर क्या होती है, इकाई समयांतराल में अभिकारक या उत्पाद की सांद्रता में परिवर्तन। अभिकारक की सांद्रता चूंकि निगेटिव होता है, अभिकारक धीरे धीरे कम होती जाती है, इसलिए इसके लिए माइनस लगता है और उत्पाद के लिए हमेशा प्लस लगता है। चलिए अब बात करते हैं ताक्षणिक वेग। ताक्षणिक वेग का मतलब होता है सूक्ष्म समय में किसी क्षण, किसी क्षण अभिक्रिया के वेग को ताक्षणिक वेग कहते हैं। तो इसको दर्शाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, मान लेते हैं अभिक्रिया है ये A plus four B gives three C plus four D, चलो फाइव डी लिख देता हूं, जो भी है बस हमें सिर्फ दर्शाना है डी है। तब इस स्थिति में अभिक्रिया की दर, ताक्षणिक दर, ताक्षणिक दर को हम भी यहां पर भी यानी इंस्टेंटेनियस रेट कहते हैं, इसको दर्शाने के लिए आर। अब इसके लिए माइनस, यहां पर जो डेल्टा लगाते थे उसके पर डी लगाएंगे छोटा परिवर्तन के लिए, डी टी, ये क्या होगा minus one by four D B by D T, इसका बेस पर one by three D active mass of C by D T. यहां पर होगा माइनस नहीं होगा चूंकि प्रोडक्ट है तो प्लस होगा, और यहां पर होगा one by six D active mass of D by D T, ये लिखा जाएगा। बस आप लिखते जाइए, समझते जाइए। अगला पार्ट है अभिक्रिया की दर की इकाई क्या होगी। अभिक्रिया के दर की इकाई, अभिक्रिया की दर की इकाई, अभिक्रिया की दर की इकाई सांद्रण प्रति सेकंड में होगा। सांद्रता, सांद्रता अगर विलयन है तो मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड, मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड होगा इकाई। अगर कोई गैस है तो गैस की सांद्रता को उसके दाब के अनुसार ज्ञात किया जाता है, क्योंकि जितना अधिक दाब बढ़ेगा उसकी सांद्रता उतनी अधिक होगी। सो यहां पर दाब के लिए सांद्रता होगा वायुमंडल और प्रति सेकंड, तो वायुमंडल प्रति सेकंड होगा इसके लिए, तो ये गैसीय अभिक्रियाओं के लिए होगा। चलें आगे, द्रव्यानुपातिक क्रिया का नियम आप सभी को पता है। द्रव्यानुपातिक क्रिया का नियम क्या है? इकाई किसी अभिक्रिया की दर उसके अभिकारकों के सक्रिय मात्राओं के गुणनफल के समानुपाती होता है। यानी अगर देखो यहां पर याद रखना, अभिक्रिया की दर सक्रिय मात्राओं के गुणनफल के समानुपाती होते हैं, किसके? अभिकारकों के। अगर हम यहां पर लिखें तो क्या लिख सकते हैं? आर समानुपाती अभिकारकों के सक्रिय मात्राओं का गुणनफल, अभिकारकों के सक्रिय मात्राओं का गुणनफल। अगर मैं कोई रिएक्शन की बात करता हूं, अभिक्रिया, अच्छा इसको तो अभिक्रिया उदाहरण या अभिक्रिया ले लेता हूं, चलो मान लेते हैं एक अभिक्रिया ले लेता हूं। अभिक्रिया है मेरे पास, अभिक्रिया है मेरे पास A plus B give C plus D। तब इस स्थिति में क्या होगा? अभिक्रिया की दर समानुपाती, अभिकारक सिर्फ ये दोनों हैं, तो A की सक्रिय मात्रा active mass of A, B की सक्रिय मात्रा एक्टिव मास ऑफ B, दोनों का गुणनफल। तो क्या बोला था? अभिकारकों की सक्रिय मात्राओं का गुणनफल के समानुपाती होता है अभिक्रिया की दर। अगर मैं अभिक्रिया दूसरा इस तरह से लिखूं तो जैसे थ्री ए है, टू बी है, फाइव सी है और सिक्स डी है, तो उस स्थिति में क्या होगा? अभिक्रिया की दर समानुपाती एक्टिव मास ऑफ ए, यहां पर यह अंक यहां पर घात बन जाएगा, क्योंकि A plus A plus A है, तीन ए है ना, A plus A plus A है, लेकिन यहां पर क्या होता है? गुणाफल होता है, तो गुणा होता है तो A गुणा A गुणा A होगा, सो ये क्यूब हो जाता है, इसीलिए ऐसा हो जा रहा है यहां पे। दूसरी बात होगी B, B का स्क्वायर। तो इस तरह से हम इसके समानुपात चिन्ह हटाते हैं तो एक दर स्थिरांक मिलता है कि, तो active mass of A into active mass of B। इस जगह पे क्या होगा? R is equal to K active mass of A cube and active mass of B square. ये तो किसी अभिक्रिया को, उसकी अभिक्रिया की दर को हम दर द्रव्यानुपाती क्रिया के नियमानुसार हम कुछ इस तरह से दर्शा सकते हैं, इस बात का ध्यान रखेंगे। चलिए साहब आगे बढ़ते हैं, क्विज। चलिए जवाब दीजिएगा। पहला प्रश्न आपके पास आता है, प्रश्न है रासायनिक बलगतिकी के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है।
बताओ। ए है अभिक्रिया की दर, बी है अभिक्रिया की क्रियाविधि, सी है दोनों तथा डी है कोई नहीं। क्या होगा आंसर बेटा, बताओ, बताओ जल्दी से। चूंकि ये वन शॉट रिवीजन है इसलिए मैं आपको कहना चाहूंगा कि आप थोड़े से फास्ट होइए, है ना, और थोड़ी सी जल्दी मैं बताने की कोशिश करूंगा, लेकिन आप अपनी तरफ से बताने की कोशिश कर सकते हैं। तो इसकी क्रिया ये होगा, अभिक्रिया की दर और क्रियाविधि दोनों, यानी कि यहां पर सी ऑप्शन राइट है, ए और बी दोनों राइट है, क्योंकि इसके अंतर्गत हम दो चीजों का अध्ययन करते हैं, अभिक्रिया की दर और क्रियाविधि का, ठीक है ना। शुरू में पढ़े थे ना इस चीज को। चलिए साहब आगे बात करता हूं। क्विज में सेकंड क्वेश्चन है हमारे पास, एक काल्पनिक अभिक्रिया ए से बनता है एल के लिए वेग व्यंजक ये है। अच्छा, ये जो दिखा हुआ है मैं इसको और ठीक से लिख देता हूं। वेग r is equal to minus D C A by D T, ऐसा लिखा हुआ है। C बड़ा ब्रैकेट के जगह पे हम C भी लगा सकते हैं, C भी लिख सकते हैं। तो इसको हम बड़ा C को बड़ा ब्रैकेट में दर्शाएं तो कैसे दर्शाएंगे, तो R is equal to minus D active mass of A by D T, ऐसा है। तो ये C उस चीज को दर्शा रहे, सक्रिय मात्रा को दर्शा रहे, एक्टिव मास को दर्शा रहे, जिसको कहते हैं मोलर सांद्रण। चलिए साहब आगे बात करते हैं, क्या सही है इसमें का। ऋणात्मक चिन्ह प्रदर्शित करता है कि वेग ऋणात्मक है, क्या यह सही है? बी, ऋणात्मक चिन्ह क्रियाकारकों की सांद्रता में कमी को दर्शाता है। सी, ऋणात्मक चिन्ह क्रियाकारकों के मध्य आकर्षण बल को दर्शाता है। और डी, उपरोक्त में से कोई सत्य नहीं है। क्या कहना चाहोगे आप इस जगह पे, बताइए। इसका सही जवाब बेटा ऋणात्मक चिन्ह अभिकारकों की सांद्रता में कमी को दर्शाता है, ये बी ऑप्शन राइट है। अब चलें अभिक्रिया के वेग के आधार पर अभिक्रियाओं का वर्गीकरण। अभिक्रियाओं का वर्गीकरण करते हैं अभिक्रिया के वेग के आधार पर। याद रखेंगे रासायनिक अभिक्रियाएं कोई बहुत धीमी गति से चलती है, कोई बहुत तेजी से चलता है, कोई मध्यम गति रफ्तार से चलता है। इस तरह से अभिक्रिया के वेग के आधार पर अभिक्रिया को तीन वर्गों में विभाजित किया गया है। रिएक्शन पहला होता है इंस्टेंटेनियस रिएक्शन यानी कि तीव्र गति अभिक्रिया। दूसरा होता है वेरी स्लो रिएक्शन यानी कि अतिमंद गति अभिक्रिया, और तीसरा होता है मॉडरेट रिएक्शन यानी मध्यम गति अभिक्रिया।
तो रिएक्शन अभिक्रिया तीन प्रकार का होगा, गति के आधार पर, वेग के आधार पर। हम एक एक करके देखें। ताक्षणिक अभिक्रिया, तीव्र गति अभिक्रिया यानी इंस्टेंटेनियस रिएक्शन, बहुत फास्ट चलने वाली अभिक्रियाएं होती हैं। ये अभिक्रियाएं क्या होता है कि जो अभिक्रियाएं बहुत ही कम समय में संपन्न होती हैं उन अभिक्रियाओं को कहा जाता है इंस्टेंटेनियस रेट। जो अभिक्रियाएं बहुत तेज गति से चलती हैं, बहुत ही कम समय में संपन्न हो जाती है, ऐसी अभिक्रियाओं को कहा जाता है बहुत ही, तो इसको कहा जाएगा ताक्षणिक दर अभिक्रिया। हम इन अभिक्रियाओं के बारे में बात करें, ये अभिक्रिया लगभग 10 की घात ऋण 14 से 10 की घात ऋण 16 सेकंड के अंदर ही पूरी हो जाती है। इसको कहा जाता है तीव्र गति अभिक्रिया। इनके कुछ एग्जाम्पल बताता हूं मैं आपको। देखें, ये आयनिक अभिक्रियाएं होती हैं, ये आयनिक अभिक्रियाएं होती हैं जिनमें देखिए मैं एक एग्जांपल लेता हूं, NaCl plus AgNO3 की रिएक्शन जो है ये तीव्र गति अभिक्रिया है, क्योंकि जैसे ही जल में जाता है Ag plus NO3 minus Na C Na plus Cl minus, तो Cl minus Ag के साथ बहुत ही प्रबलता रखती है आपस में जुड़ने का, तो AgCl बन गया और तेजी से अवक्षेप बन गया। फिर बच गया NaCl, तो Na जो है किससे रिएक्शन कर जाएगा, NaNO3 को जोड़ लेगा और इस तरह से यह अभिक्रिया होती है। ऐसे बहुत सारे रिएक्शन है, जैसे हाइड्रोजन गैस को ऑक्सीजन के साथ मिलाकर के प्लेटिनम उत्प्रेरक रख दिया जाए या 600 डिग्री सेल्सियस के तापमान रख दिया जाए तो तुरंत रिएक्शन करेगा और H2O बनेगा, विस्फोट के साथ उष्मा निकलती है। संतुलित कर दें भैया, दो दो, ये संतुलित हो गया। चलिए, तो ये सभी अभिक्रिया का होती है बहुत तीव्र गति अभिक्रिया। ऐसी अभिक्रियाओं के वेग निकालना बहुत मुश्किल होता है, बहुत स्पीड हो जाती है, कुछ ही क्षण में अभिक्रिया संपन्न हो जाती है। फिर बात करते हैं अत्यंत मंद गति अभिक्रिया, बहुत ही धीमी गति से चलने वाली अभिक्रिया, ऐसी अभिक्रिया जो धीरे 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 चलती रहती है, बहुत समय ज्यादा समय लेता है, ऐसी अभिक्रिया को कहा जाता है अत्यंत मंद गति अभिक्रिया। तो जैसे जंग लगना, लोहे पर जंग लगना बहुत धीरे धीरे होते रहती है। आयरन, पानी, ऑक्सीजन, ये सभी अभिक्रिया करके फाइनली बनाता है Fe2O3.XH2O। ये जंग है, रस्टिंग है। तो यहां पर ये इस तरह से अभिक्रिया करती है, बहुत धीमी गति से होता है। लोहा जो बन जाता है Fe2O3.XH2, XH2 मतलब पानी की मात्रा थोड़ी बहुत अप ज्यादा अप डाउन होते रहता है।
मध्यम गति अभिक्रिया ऐसी अभिक्रिया जो जिसको मापा जा सकता है, मापन योग्य गति को हम कहते हैं मध्यम गति अभिक्रिया। ऐसी अभिक्रियाओं के लिए हम बलगत, बलगति की अभिक्रियाएं दिखाते हैं, यानी कि आणविक अभिक्रियाएं होती हैं। ऐसी अभिक्रियाओं का हम अध्ययन यहां पर आराम से कर सकते हैं। कुछ एग्जाम्पल दे देता हूं, जैसे कि उदाहरण, जैसे कि आप देख लीजिएगा, जिंक धातु को आप H two dilute H two S O four में डालते हो तो धीरे धीरे अभिक्रिया करने लगता है और क्या बनेगा, ZnSO4 और हाइड्रोजन गैस मुक्त करने लगता है। ये हुआ। दूसरी बातें, ऐसे ही एस्टर का जल अपघटन, CH3COO C2H5 जल अपघटन जल से क्रिया, और ये अम्ल की उपस्थिति में होता है तो बनेगा CH3COO minus और C2H5, नहीं, C, ये हो गया एसिटिक एसिड और ये हो गया OH अल्कोहल। इस तरह से जल अपघटित हो जाता है अल्कोहल और एसिटिक एसिड में। तो ये अभिक्रिया कहलाती है मंद गति अभिक्रिया। तो अभिक्रियाओं के प्रकार हमने देख लिया कितने प्रकार के होते हैं। अब बढ़ते हैं बेटा और आगे, अभिक्रिया की दर को प्रभावित करने वाले कारक। अभिक्रिया की दर को कौन-कौन से कारक प्रभावित करते हैं, मैं एक एक करके आपको बताते जा रहा हूं। देखिए, अभिक्रिया की दर को प्रभावित करता है अभिकारकों की सांद्रता। अभिकारकों की सांद्रता जितनी अधिक होगी अभिक्रिया की दर उतना ही अधिक होता है। बातों को सुनिएगा और आप लाइन से लिख सकते हैं। दूसरी बात है ताप। अगर किसी अभिक्रिया का तापमान बढ़ा दिया जाए तो अभिक्रिया की दर में वृद्धि हो जाता है। प्रकृति, हर एक पदार्थ अलग तरह के होते हैं। आयनिक यौगिकों में अभिक्रिया की दर तेजी से होगा, जबकि आणविक यौगिकों में अभिक्रिया की दर धीमी गति से होगा, सहसंयोजी यौगिकों में धीमी गति से होगा। पृष्ठ का क्षेत्रफल, अगर किसी पदार्थ को बड़े टुकड़े के रूप में लिया जाए, बड़े ठोस के रूप में लिया जाए तो अभिक्रिया धीमी गति से होगी, लेकिन अगर उसे छोटे टुकड़ों में तोड़ा जाए तो और तेजी से होगा, यानी कि क्षेत्रफल बढ़ने पर अभिक्रिया की दर बढ़ती है। दाब, गैस, गैस पर दाब का प्रभाव पड़ता है, क्योंकि जब गैस पर दाब लगाई जाती है तो गैस जो है संकुचित हो जाता है, संपीड़ित हो जाती है। तो जितनी अधिक दाब लगाओगे गैसों पर अभिक्रिया की दर उतनी ही तेजी से होगा। तो देखें दाब, अगला बोला मैंने दाब। गैस जो होता है दाब लगाने पर क्या होता है, वो संपीड़ित हो जाती है। तो जितनी ज्यादा गैस पर दाब लगाया जाए अभिक्रिया की दर उतनी ही बढ़ती है। विकिरण, कुछ रिएक्शन ऐसे होते हैं जो विकिरण से प्रभावित होते हैं। जैसे अगर मैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बोलूं या क्लोरीन की बेंजीन से क्रिया बोलूं तो ये अभिक्रिया प्रकाश की उपस्थिति में बड़ी तेजी से होता है। या हैलोजनीकरण की अभिक्रियाएं बोलूं तो ये अभिक्रिया प्रकाश जब पड़ेगा तो तेजी से होगा। तो ये विकिरण से प्रभावित होती है, विकिरण के फोटॉन ऊर्जा से।
और होता है उत्प्रेरक। कुछ पदार्थ ऐसे होते हैं जो अभिक्रिया की दर को बढ़ाते हैं, वह उत्प्रेरक कहलाते हैं। उत्प्रेरक जो होता है अभिकारकों के सक्रियण ऊर्जा को कम कर देते हैं, जिसकी वजह से कम एनर्जी में ही वो तेजी से रिएक्शन करने लग जाते हैं। तो ये इसके पूरे डिटेल का वीडियो आप हमारे चैनल में प्लेलिस्ट है इसका, जो रासायनिक बलगतिकी का, उसमें से आप देख सकते हैं। फिलहाल हम आगे चलते हैं अणुसंख्यता। अगला शब्द हमारा है अणुसंख्यता। कोई भी रिएक्शन हो रहा है तो जितने अणुएं आपस में अभिक्रिया करने के लिए टकराती, यानी कि एक अभिक्रिया होने के लिए जितने अणुओं की आवश्यकता होती है, उन अणुओं की संख्याओं को हम अणुसंख्यता कहते हैं। यानी किसी भी अभिक्रिया को संपन्न होने के लिए कम से कम कितनी अणुएं होनी चाहिए। जैसे मैं एक एग्जांपल ले रहा हूं, चलो उदाहरण की बात करते हैं। चलिए, एक अमोनिया बनाना है। अमोनिया बनाने के लिए आपको क्या लेना पड़ेगा, N2 plus आपको लेना पड़ेगा H2, तो अभिक्रिया हो जाएगा NH3 बनेगा। लेकिन जब इस अभिक्रिया को संतुलित करोगे तो क्या नजर आता है, यहां पर तो N2 है, यहां पर N है, तो 2 है, तो इसको मैं 2 करूं तो हो गया संतुलित। लेकिन नाइट्रोजन संतुलित हुआ, हाइड्रोजन कितना, 3, तीन दूनी छह, तीन से। तो यहां पर अणुओं की संख्या कितनी है, अणुओं की संख्या कितनी है, अभिकारक अणुओं की। तो एक नाइट्रोजन और 3 हाइड्रोजन का मिश्रण लूंगा तो अभिक्रिया हो जाएगी। यानी कि अगर मैं 2 नाइट्रोजन लेता हूं तो मुझे 6 हाइड्रोजन लेना पड़ेगा उस अभिक्रिया को करने के लिए। मतलब जो सरलतम रूप आएगा जिसमें कम से कम कितना लेना है, तो उसी को कहते हैं अणुसंख्यता, या इसको कहते हैं मॉलिक्यूलरिटी। तो मॉलिक्यूलरिटी क्या मिला, अणुसंख्यता। अणुसंख्यता मिला हमको एक धन तीन बराबर चार। इसी तरह से किसी भी रिएक्शन में अणुसंख्यता आप ज्ञात कर सकते हो, किसी भी रिएक्शन में। जैसे एक अभिक्रिया और दे देता हूं, ammonium nitrate, ammonium nitrite NH4NO2, इसको सिर्फ गर्म करोगे तो ये बना लेगा नाइट्रोजन नाइट्रोजन और ये पानी, तो ये N2 बनाएगा और दो पानी की अणुएं बनाता है, गर्म करेंगे तो। लेकिन इस अभिक्रिया के लिए आपको केवल एक अणु लेने पड़े, यानी कि ये अणुसंख्यता होगा कितना, एक। तो अणुसंख्यता बड़े आराम से निकाला जा सकता है रिएक्शन देख करके। अब चलते हैं यहां पर, इसको और सरल रूप में परिभाषित करना चाहूं तो एक लिख सकते हैं, अभिक्रिया में अभिकारकों के स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक का योग। इस संख्या को स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक कहते हैं। हाइड्रोजन के स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक 3 और नाइट्रोजन का 1, टोटल मिलाकर के 4। यहां पर स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक 1, यानी कि एक ही अणु है, तो इसी को बोला गया। मैं शॉर्ट में आपके सामने परिभाषा लिख दिया हूं। अब चलते हैं भाई अभिक्रिया द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम। अब द्रव्यानुपाती क्रिया का नियम आप देखिए तो अभिक्रिया की दर उनके अभिकारकों के सक्रिय मात्राओं के गुणनफल के समानुपाती होता है, यह हमने पढ़ लिया है। अब इसी जगह पे हम पढ़ेंगे अब अभिक्रिया की कोटि।
अभिक्रिया की कोटि क्या है? किसी अभिक्रिया की जो कोटि है वो अभिकारकों के सक्रिय मात्राएं का गुणनफल, जो सक्रिय मात्रा होती है उस पर जो घात लगता है, यानी अभिक्रिया की प्रेक्षित दर को दर्शाने के लिए दर नियम समीकरण में लगाए जाने वाले घातों का योगफल होता है। तो परिभाषा मैंने यहां पर लिखा, जरा समझे इस चीज को। तो यहां पर देखिएगा, माना एक रिएक्शन है, माना कि अभिक्रिया, अभिक्रिया की कोटि का मतलब होता है कि भाई इस अभिक्रिया को संपन्न होने के लिए कौन अभिकर्मक है जो उस अभिक्रिया की दर को निर्धारित करता है, यही इसका मतलब होता है अभिक्रिया। तो मान लेते हैं एक अभिक्रिया A plus B plus C product बन रहा है, कोई भी उत्पाद बनेगा, तब इसकी स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक 1 है, इसका B है और इसका C है। इस स्थिति में प्रेक्षित दर समीकरण क्या होगा? प्रेक्षित दर समीकरण R is equals to K, अभिकारक A की सक्रिय मात्रा, उसके गुणांक वैल्यू कितनी है A, B का पावर B और C का पावर C है। तो यहां पर अभिक्रिया की कोटि को स्मॉल n से दर्शाते हैं, तो अभिक्रिया की कोटि n ये होगा A plus B plus C। इसलिए बोला गया है सांद्रण पदों पर लगाए जाने वाले घातों का योगफल अभिक्रिया की कोटि कहलाता है। किसी अभिक्रिया की कोटि उन समस्त घातों का योग है, इन घातों का योग है जिन्हें प्रेक्षित दर समीकरण में दर, दर नियम पर लगाया जाता है, सांद्रण पदों पर लगाया जाता है। बिल्कुल साफ लिखा हुआ है। इसी बात के आधार पर हम अभिक्रिया की दर, कोटि का निर्धारण करते हैं। लेकिन याद रखना, यहां पर जो लाइन पे ध्यान दो, किसी अभिक्रिया की कोटि उन अभिकारकों की अणुसंख्यता है जो अभिक्रिया की दर को प्रभावित करते हैं। इसके भी डिटेल में जाना है तो ये तो One Shot है, मैं बार बार बोलता हूं One Shot मतलब आपको रिवीजन करना है, यानी आप पढ़ के रखे हो। तो आगे जाकर के बेटा इसके बाद वाला चैप्टर जो मैं आपको पढ़ाने वाला हूं वो उसके लिए आपको पढ़ के आना है, यानी डी और एफ ब्लॉक के लिए। तो ध्यान रखना आगे जो है डी और एफ ब्लॉक को पढ़ के आना है। लेकिन इसके बीच जैसे होता था हमारे पास कि और भी चैप्टर हुआ करते थे, वो सारे चैप्टर तो हट गए हैं, सीधे डी और एफ ब्लॉक एलिमेंट पढ़ना है। तो डी और एफ ब्लॉक एलिमेंट के आपको पूरी तैयारी करके आना है। अब कहना यह है कि जब इस चैप्टर का आप अणु क्या बोलते हैं One Shot क्लास ले रहे हो तो इसके फुल डिटेल क्लासेस आपको जरूर एक बार ले लेना चाहिए और अच्छे से पढ़ लेना चाहिए, तभी आपके लिए ज्यादा आसान होगा। फिलहाल शॉर्ट में मैंने इतनी बातें बता दी, यही आपको एग्जाम में लिखना अभिक्रिया की कोटि क्या है करके पूछा जाए तो। अभिक्रिया की कोटि निकालने का कोई सीधा तरीका नहीं होता है, लेकिन कुछ जानकारी आपको मैं जरूर दे रहा हूं, आगे देखिएगा।
अभिक्रिया की कोटि संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों पे आप ध्यान दें। पहला, अभिक्रिया की कोटि जो है शून्य भी हो सकता है, पूर्णांक भी हो सकता है, अपूर्णांक हो सकता है, धनात्मक तथा ऋणात्मक भी हो सकता है। यानी किसी अभिक्रिया की कोटि को ऋणात्मक भी हो सकती है, धनात्मक भी हो सकता है, ये भी बहुत बड़ी बात है। लेकिन अणुसंख्यता कभी धनात्मक ऋणात्मक नहीं होता है, शून्य कभी नहीं होता है, पूर्णांक होता है, अपूर्णांक नहीं होता है। क्या अणुसंख्यता, लेकिन कोटि होता है। यह प्रायोगिक निर्धारण है, यानी प्रयोगों के आधार पर ही जो डेटा प्राप्त होगा उसके आधार पर बता पाएंगे कि किस अभिक्रिया की कोटि कितना है। इसे हम रिएक्शन को देख करके हम कदापि नहीं बता सकते अभिक्रिया की कोटि क्या होगी। और बात याद रखिए, एक से अधिक पदों में होने वाली अभिक्रियाओं में अभिक्रिया की जो कोटि है निर्धारित करती है मंद गति पद। सिर्फ मंद गति पद ही निर्धारित करता है अभिक्रिया की कोटि को, तीव्र गति पद कभी भी निर्धारित नहीं करता है, जिसको हम दर निर्धारक पद कहते हैं। अगली बातें होंगी हम छद्म एक अणुक कोटि अभिक्रिया। किसी अभिक्रिया को अगर देखते हैं और वो देखने पर अगर वो दो कोटि या तीन कोटि या चार कोटि का लगता है, लेकिन वो होता है एक कोटि की अभिक्रिया, तब इसे कहा जाता है एक कोटि अभिक्रिया या छद्म एक अणुक अभिक्रिया। वह अभिक्रिया जो रासायनिक समीकरण से जिस कोटि का प्रतीत होता है उस कोटि का ना होकर के एक कोटि का होता है, इसे छद्म एक अणुक अभिक्रिया कहते हैं। जैसे उदाहरण, उदाहरण एस्टर का जल अपघटन, जिसकी जल की मात्रा यहां पर अधिक, जिस पदार्थ की मात्रा अधिक होगी या जल अपघटन कराएंगे तो जल की मात्रा अधिक होती तो ये कोटि का निर्धारण नहीं करेगा। फिलहाल क्या बनेगा, सी एच थ्री। तो इस जगह पर अभिक्रिया की दर समीकरण क्या होगा, प्रेक्षित दर समीकरण होगा, इसकी घात तो एक होगा, R is equal to K ये होगा, लेकिन इसके लिए कोट घात होगा शून्य, भले एक है लेकिन शून्य होगा क्योंकि जिसकी मात्रा अधिक होती है उसकी घातांक शून्य होगा, इसलिए अभिक्रिया की कोटि होगी एक, वन प्लस जीरो घातांक में। अब वेग निर्धारक पद, इस शब्द का मतलब क्या है? अगर कोई रासायनिक अभिक्रिया दो या दो से अधिक पदों में संपन्न हो रहा हो तो उस पद को वेग निर्धारक पद कहते हैं जो स्लो गति से चल रहा है। एक एग्जाम्पल बताता हूं, एग्जाम में अगर लिखना पड़े तो इस तरह से लिखिएगा। एग्जाम्पल, उदाहरण, अभिक्रिया, अभिक्रिया है कि NO का ऑक्सीकरण होता है 2NO प्लस O2 और बनता है NO2। ये रिएक्शन है। ये अभिक्रिया दो पदों में संपन्न होता है। अभिक्रिया की क्रियाविधि ये है NO प्लस NO, दो NO आपस में मिलते हैं और ये बनाता है N2O2। ये जो रिएक्शन है वो बहुत ही फास्ट होता है। द्वितीय, ये प्रथम पद है, अब द्वितीय पद लिख रहा हूं। ये जो N2O2 है ये ऑक्सीजन से रिएक्शन करता है O2 से और बनाता है 2NO2 इस तरह से। लेकिन ये रिएक्शन जो है स्लो होता है और यही पद जो है दर निर्धारक पद होता है। दर निर्धारक पद यानी वे पद जो स्लो गति से चलती है, यानी इसी के आधार पर अभिक्रिया की कोटि होगी, तो इस आधार पर अभिक्रिया की कोटि दो है। यहां पर देखने से लगता है अभिक्रिया की कोटि तीन नजर आ रहा है, दो और एक तीन, जबकि अभिक्रिया की कोटि यहां पर, हाँ यहां पर एक ये हो गया, एक ये हो गया, तो अभिक्रिया की कोटि यहां पर कितना होगा, दो होगा और कोटि की वैल्यू होगा टू, जबकि इसको देखने से तीन लगता है। तो ऐसे रिएक्शन जिसमें अभिक्रिया की कोटि कुछ और दिख रहा है और होता कुछ और है। तो चलिए साहब आगे बढ़ते हैं। प्रश्न हो सकता है आपके लिए अणुसंख्यता या आणविकता तथा अभिक्रिया की कोटि में क्या अंतर है। तो यहां पर जो कुछ शॉर्ट बातें, पहली बात तो यह है कि ये दर निर्धारक पद में अणुओं की संख्या, अभिक्रिया की अणुसंख्यता अणुओं की संख्या को उसकी अणुसंख्यता कहा जाता है, जबकि यहां पर यह कैसा होगा, अभिकारक अणुओं के सांद्रण पदों में घातों का योग होता है। दूसरी बात है यह सैद्धांतिक है जबकि यह प्रायोगिक है। तीसरी, यह पूर्णांक में होगा हमेशा, लेकिन यह प्रभाज भी हो सकता है, यह शून्य नहीं होता है पर यह शून्य हो सकता है।
या क्रियाविधि से कोई संबंध नहीं होता है इसका, क्रियाविधि कोई संबंध, जबकि इसका क्रियाविधि से संबंध होता है, क्रियाविधि की जानकारी मिलती है इससे। यह अभिक्रिया किसी विशेष पद से संबंधित होती है, जबकि यह संपूर्ण अभिक्रिया से संबंध होता है। अभिक्रिया अणुसंख्यता अभिकारकों की सांद्रता और दर से किसी प्रकार से संबंधित नहीं होता है। तो किससे इसकी अणुसंख्यता जो होता है सांद्रता और दर से कोई संबंध नहीं होता, जबकि इससे इसका संबंध होता है। अभिकारक और सांद्रता, अब सांद्रता और दर से इसका संबंध होता है। तो कुछ बातों को आप इसमें से नोट करिए, यहां तक कि मैं बोलूंगा ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, अणुसंख्यता और कोटि को में अंतर। चलिए साहब आगे बात करते हैं शून्य कोटि अभिक्रिया। जब आपने अभिक्रिया के बारे में बोला था कि वे अभिक्रिया आ, को कैसी कोटि, कैसी अभिक्रिया कहलाती है, तो शून्य कोटि अभिक्रिया, प्रथम कोटि अभिक्रिया, द्वितीय कोटि अभिक्रिया, ये सब आपके कोर्स के अंदर है और इसके डेरिवेशन भी आपके साथ है। तो मैं इसके डेरिवेशन फटाफट लिखता हूं, आप लोग इसको देख लीजिएगा एक बार। तो देखिए, माना कि एक अभिक्रिया शून्य कोटि अभिक्रिया किसको कहते हैं? किसी अभिक्रिया का वेग अभिकारकों की सांद्रता पर निर्भर नहीं करता है तो इसे शून्य कोटि अभिक्रिया कहेंगे। शून्य कोटि अभिक्रिया, एक अभिक्रिया मैं ले लेता हूं, माना कि अभिक्रिया ए से प्रोडक्ट बना, एक प्रोडक्ट का निर्माण होता है, तो ए से प्रोडक्ट का निर्माण बना, तो प्रारंभिक पद टी समय शून्य है, उस समय इसकी सांद्रता ए है, जबकि ये पूरी तरह से जीरो है। लेकिन टी समय पश्चात इसकी सांद्रता ए माइनस एक्स है, तो ये हमारे पास एक्स है। इस आधार पर हमारे पास दर नियमानुसार क्या हो जाएगा? दर नियमानुसार हमारे पास होगा अभिक्रिया की दर समानुपाती अभिकारक ए, ए की घातांक जीरो। तो हम अगर इसको लिखते हैं R is equal to K, A के घातांक जीरो, तो एक किसी का घातांक जीरो हो इसका मतलब उसका वैल्यू वन हो जाता है, तो R is equal to K हो गया समीकरण एक। तो इस तरह से हमारे पास R is equal to K होगा। लेकिन बलगतिकी दर निकालें तो क्या होगा? बलगतिकी दर होगा R is equal to परिवर्तन कितने का हुआ, x का, तो होगा dx by D T, dx by D T. तो हम इस जगह पर हमारे पास समीकरण हो गया, ये इसको दो मान लें, समीकरण एक व दो से, एक में हमें मिलता है r की वैल्यू k और दो में मिलता है dx by D T. अगर मैं इसका समाकलन कर दूं पर क्या मिलेगा? अब इसी जगह पे मैं इस जगह पे एक और काम कर दूं भैया, सांद्रताओं को एक तरफ ले लेता हूं, तो सांद्रता एक तरफ लेने पर क्या होगा, dx is equal to k d t। तो इसका समाकलन करता हूं तो हो जाएगा dx फलन k dt। ये फॉर्मूला होता है हमारे पास। और इस फॉर्मूले का क्या मतलब हुआ जरा समझे। इसका वैल्यू हो गया x और इसका हो गया k इंटू टी प्लस हमारे पास एक समाकलन स्थिरांक आता है c। समीकरण नंबर ये तीन हो गया, समीकरण तीन हो गया। यहां पर यह पता लगाना है कि c का मतलब क्या है, c का क्या मतलब है। तो यहां हम ये काम कर लेते हैं कि प्रारंभिक समय में क्या देखने को मिलेगा। प्रारंभिक समय मतलब t is equal to हो जाएगा, t का मान जिस समय शून्य है, प्रारंभिक समय ये है, t का मान शून्य है, इस समय x का मान जीरो है। तो इस तरह से ये हो गया zero is equal to k into zero, k into zero plus c, यानी कि हमें मिल गया c is equal to zero, c का वैल्यू जीरो हो गया समीकरण तीन से। तो क्या होगा बोलो, c का वैल्यू रख दें तो x is equal to k into t plus zero, c का वैल्यू जीरो। इस तरह से c, c का मान हमारे पास क्या हो जाता है, यहां पर ये हो गया। अब आप, आप क्या करते हैं, x is equal to k into t, यानी हमारे पास हो चुका है k is equal to x by t। ये शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए दर स्थिरांक का समीकरण होता है। यह शून्य कोटि अभिक्रिया का दर स्थिरांक समीकरण है। चलिए साहब हो गया, ये करना है आपको। ओके, तो चलिए साहब आगे बढ़ते हैं। तो k is equal to x by t formula आपको याद रखना है, शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए, प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए क्या, तो सबके लिए आप डेराइव करना होता है। फिलहाल आपको डेरिवेशन का फुल वीडियोस आपको मिल जाएंगे और भी, लेकिन मैंने यहां पर थोड़ी कोशिश किया कि कम टाइम पर बता दूं। तो लेकिन आगे चलें, एक बात और कि भाई अर्धायु काल, शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए अर्धायु काल, अर्धायु काल वह समय होता है जब अभिकारक की आधी सांद्रता रह जाती है या अभिक्रिया के वो प्रारंभिक का आधा रहता है। तो अर्धायु काल को हम टी हाफ से दर्शाते हैं, ऐसे तो शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए, अ, टी हाफ क्या होगा? तो यहां पर टी की वैल्यू ए बाई टू के बराबर, सॉरी टी की वैल्यू टी हाफ से दर्शा रहे हो और x की वैल्यू जो है a by two के बराबर होगा। अतः शून्य कोटि अभिक्रिया का क्या होगा? शून्य कोटि अभिक्रिया समीकरण क्या है? अभिक्रिया समीकरण है x is equal to, sorry, k is equal to x by t। तब x का मान क्या होगा? तब k, x का मान होगा a by two, तो a by two और t का वो लिखते हैं t हाफ। ये फॉर्मूला होता है आपके पास। तो t half is equal to क्या देखने को मिल रहा है? T half is equal to a by two k। इस तरह से हमें एक चीज देखने को मिल रहा है भाई कि ये टू के स्थिरांक है। इससे क्या सिद्ध होता है कि टी हाफ समानुपाती ए, अर्थात ए की मात्रा जितनी ज्यादा होगी उतनी ही ज्यादा टी हाफ होगा। यानी अर्धायु काल हमेशा अभिकारक की सांद्रता पर निर्भर करेगा अगर वो शून्य कोटि अभिक्रिया है। यानी शून्य कोटि अभिक्रिया में अभिकारक की सांद्रता अर्धायु काल को निर्धारित करती है। चलें साहब आगे बात करता हूं प्रथम कोटि अभिक्रिया। प्रथम कोटि अभिक्रिया वे अभिक्रिया, अभि-, वे कोटि होता है या वे अभिक्रिया होता है जो अभिकारक की इकाई सांद्रता पर निर्भर करता है। फिर यहां पे डेरिवेशन होगा, तो डेरिवेशन से मैं डायरेक्ट इसका फॉर्मूला प्राप्त कर लेता हूं क्योंकि टाइम फिर लग जाएगा। सो आप इसको ड-, अ, पूरे वीडियो कर लीजिएगा एक बार। तो इसका फॉर्मूला होगा K is equal to two point three zero three by T log ten base A by A minus X होगा, और अर्धायु काल के लिए होगा T half is equal to point six nine three by K। याद रखना द्वितीय कोटि अभि-, प्रथम कोटि अभिक्रिया में अर्धायु काल जो होता है एक निश्चित वैल्यू होता है, या अर्थात यहां पर हम लिख सकते हैं ये दो फॉर्मूले, तो ये इसके दर स्थिरांक के लिए, इसको भी संतुलित जैसे हमने अभी किया था डेरिवेशन, वैसे डेरिवेशन है। डेरिवेशन के मैंने वीडियो आपको दे दिया हूं, तो उसमें से आप एक बार जरूर कर लीजिए ताकि आपको पूरा का पूरा वीडियो मिल जाए, पूरी पूरी क्लासेस आप कर सको। अगर नहीं पहले किए हो तो, और कर लिए हो तो फिर टाइम तो लगेगा बेटा बहुत ज्यादा। फिलहाल हम बात कर रहे थे कि किसी भी अभिक्रिया की कोटि का निर्धारण करने हैं तो ये वाले के का संबंध, मतलब उसकी इकाई कैसे निकाला जाए, तो इकाई निकालने का तरीका क्या होगा, एन वैल्यू के बेस पर निकालेंगे। तो एक ही काम करना होता है, अभिक्रिया की कोटि, ये के अभिक्रिया की। तो n जो है यहां पर जीरो के बेस पर, यहां पर n की वैल्यू जीरो है, यहां पर n की वैल्यू वन है यानी प्रथम कोटि है, टू है, थ्री है। इस आधार पर अभी इकाई का निर्धारण कर सकते हैं। फिलहाल इसको आप नोट कर लीजिएगा, बिल्कुल आराम से समझ सकते हैं इसको। मैं यहां पर करूंगा अर्धायुकाल प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए, तो मैंने बताया एक निश्चित मान। लॉग के वैल्यू को आप याद रखें, आपके काम आएगा, कम से कम लॉग पांच तक का, छह तक का याद रख सकते हैं। लॉग टू का वैल्यू होता है zero point three zero one zero, log three की वैल्यू का होता है zero point four seven seven one और थ्री का फोर का होता है zero point six zero two one, five का होता है पॉइंट सिक्स नाइन नाइन और सिक्स का लॉग सिक्स का होता है पॉइंट सेवन सेवन एट टू। लेकिन इसको अगर हम राउंड राउंड फिगर में लेंगे, राउंड ऑफ नंबर लेंगे तो क्या होगा, पॉइंट इसको थ्री, जबकि ये वाला हम इसको शॉर्ट में ले सकते हैं, ये पॉइंट फोर सेवन है मतलब लॉग फाइव, इस पॉइंट फाइव, इसकी वैल्यू को पॉइंट सिक्स, इसकी वैल्यू को पॉइंट सेवन और इसकी वैल्यू को पॉइंट एट कर सकते हो। तो देखो पांच छह सात आठ, लॉग टू की वैल्यू पॉइंट थ्री, लेकिन उसके बाद है चार छोड़ दो तो हो गया पांच छह सात पॉइंट में ये वैल्यू लिख सकते हो डायरेक्ट अगर आपको करना है तो। देखो लॉग टू की वैल्यू पॉइंट थ्री, लॉग थ्री की वैल्यू पॉइंट फाइव, फोर का पॉइंट सिक्स, फाइव का पॉइंट सेवन और एट का सिक्स का पॉइंट एट, एकदम सिंपल हो जाता है। तो इसको याद रख सकते हो। एक अब एक प्रश्न है मेरे पास, एक प्रथम कोटि अभिक्रिया 50 मिनट में 90% पूर्ण होती है, इस अभिक्रिया को कैसे सॉल्व करोगे, इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करोगे? बिल्कुल आसान है, चलो मैं दिखाता हूं आपको क्या क्या दिया है, सॉल्व करता हूं मैं। ये प्रथम कोटि अभिक्रिया है तो प्रथम कोटि अभिक्रिया का फॉर्मूला लगेगा। दूसरा टाइम 50 मिनट में अर्धायुकाल ज्ञात करना है तो 50 मिनट में 90% पूर्ण होता है बोला है इसमें, तो time is equal to 50 minute, 90% पूर्ण हो जाता है, यानी x की वैल्यू 90 है तो a की वैल्यू प्रारंभिक 100 होगा, 100 में 90 हो गया तो a minus x की वैल्यू होगी 100 माइनस 90 यानी कि 10। इतनी जानकारी मिल गया। इस अभिक्रिया अभिक्रिया का अर्धायु काल ज्ञात करना है, आपको कैलकुलेट करना है टी हाफ। अब बेटा टी हाफ के लिए सूत्र कौन कौन से लगेगा, अब देखो ध्यान से। टी हाफ अगर आपको ज्ञात करना है तो आपको करना पड़ेगा point six nine three by के, यानी आपको के ज्ञात करना पड़ेगा, तो के के लिए होगा 2.303 लॉग, सॉरी ये by T log 10 base A by A minus X, इतने काम करने पड़ेंगे। तो पहला फॉर्मूला और ये दूसरा फॉर्मूला, तो आपको सबसे पहले, पहले दूसरे फॉर्मूले पे काम शुरू करना पड़ेगा। तो formula number 2 K is equal to 2.303 by T है 50, टी है 50, लॉग 10 बेस ए की value A by A minus X, A की वैल्यू 100 और ए माइनस एक्स की वैल्यू है 10, तो ये कट गया। अब आपके पास हो गया K is equal to 2.303 by 50 log 10, log 10 की वैल्यू होता है 1, तो इसका मान हो गया 1। लॉग 10 का वैल्यू 1 आपको पता है कि नहीं पता नहीं। लॉग 10, 10 की वैल्यू 1, लॉग 10 बेस 100 की वैल्यू 2, लॉग 10 बेस 1000 की वैल्यू 3 होता है, ये हमेशा याद रखें। तो यहां पर 1 हो गया, तो k के वैल्यू तो मिल गया आपको, k का वैल्यू मिल गया 2.303 बाई 50, ये मिल गया। अब समी सूत्र 1, तो क्या करना है, अर्धायु काल T half is equal to 0.693 by K, K का मान होगा 2.303 इंटू ऊपर चला जाएगा 50, इस तरह से। तो टी हाफ की वैल्यू हो गया क्या, टी हाफ की वैल्यू कैलकुलेट कर लो, ये वैल्यू आएगा कितने बार बोलो, ये तो साफ नजर आ रहा है। इसके दशमलव को मैं हटा देता हूं, तो मुझे ये दशमलव, ये दशमलव को हटा देता हूं, ये जीरो, तो ये हो जाएगा पॉइंट यहां पे चला गया है ना। अब एक ये दो एकम दो, दो तिया तो एक कम, और ये तिया हो गया तीन पंद्रह, ये पंद्रह मिनट हो गया, ये आंसर हो गया। इसी तरह से और भी प्रश्न है आपको मैं दे रहा हूं, उसको आप होमवर्क करिएगा। चलिए ये एक प्रश्न है, ये आपको होमवर्क है, इसको कैसे हल करेंगे। प्रश्न एकदम सिंपल है। एक प्रथम कोटि अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का मान दिया गया है, टी हाफ ज्ञात करना, तो ये बस इतने में फॉर्मूले में काम चल जाएगा। T half is equal to point six nine three by K, आपको के दे दिया गया बस।
सेकंड में वैल्यू मिल जाएगा इसका, कैलकुलेट करना है बस, टी हाफ कुछ नहीं रखा है। चलिए, एक प्रथम कोटि अभिक्रिया 40 मिनट में पूर्ण होती है, 90% पूर्ण हो जाती है, अर्धायु जो ये वाला प्रश्न है बिल्कुल वैसे ही है। यहां पर जो 40 मिनट है वो यहां पर 50 मिनट था, बस इतना ही कहानी है। चलिए अब देखें क्विज, चलो बताओ क्या करेंगे, आंसर बताओ क्या होगा, आंसर बताओ। ये अभिक्रिया है, इसकी अणुसंख्यता कितनी होगी? अणुसंख्यता निकालना बहुत आसान होता है। आपको करना क्या है, स्टोइकियोमेट्रिक गुणांक, इसमें एक है, इसमें एक है, टोटल हो गया दो, बी ऑप्शन राइट। कोटि कितना होगा, इसकी कोटि होगी एक, कोटि नहीं पूछा है इसमें। इस अभिक्रिया की कोटि का निर्धारण कैसे किया जाएगा, तो इस अभिक्रिया तो दिया नहीं है, लेकिन कोटि का निर्धारण कैसे किया जाता है? ए, संतुलित रासायनिक समीकरण से, उत्प्रेरक उत्प्रेरक की उपस्थिति के आधार पर, केवल प्रायोगिक निर्धारण से, या उपरोक्त में से कोई नहीं। क्या जवाब होना चाहिए आपके प्रश्न का? तो इसका जवाब होगा प्रायोगिक निर्धारण से। कोटि का निर्धारण हमेशा प्रायोगिक निर्धारण होता है। अभिक्रिया का वेग निर्धारक पद कौन सा होगा? अभिक्रिया का वेग निर्धारक पद कौन सा होगा? अरे sorry, A B C and D, क्या होगा? सबसे तीव्र गति पद, सबसे मंद गति पद, सबसे मंद गति पद और ताप निर्धारक, तो कौन सा होगा? तो होगा मंद गति, सबसे मंद, सी ऑप्शन राइट होगा। शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए दर स्थिरांक इकाई क्या होगी? शून्य कोटि अभिक्रिया के लिए दर स्थिरांक इकाई क्या होगी? दर स्थिरांक के लिए फॉर्मूला क्या होता है? K is equal to X by T, शून्य कोटि का ये है, तो क्या होगा? K is equal to ये mole per litre per second, mole litre, mole per litre per second, ये होगा, कहीं पे है ये, बी ऑप्शन राइट। चलें आगे, निम्न अभिक्रिया, ये है आपका कुछ होमवर्क, बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, मैं आपको इंपॉर्टेंट प्रश्न दे रहा हूं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहा हूं, इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हल करिए, एग्जाम के लिए तैयारी करिए इन प्रश्नों के साथ। अगला है आर्हेनियस टक्करों का सिद्धांत। आर्हेनियस के टक्करों का सिद्धांत पे थोड़ा ध्यान दें। आर्हेनियस ने किसी रासायनिक अभिक्रिया के होने का कारण बताया था। इन्होंने कहा था कि आप अणुएं आपस में टकराती हैं इसलिए रासायनिक अभिक्रिया होती है, तो अणुओं का आपस में टकराना जरूरी है।
अभिकारक अणुएं आपस में टकराती हैं तो रासायनिक अभिक्रिया होती है। ये टकराती हैं तो अभिक्रिया हो जाए जरूरी नहीं है, एक निश्चित दिशा में टकराना जरूरी है, उपयुक्त दिशा में टकराना जरूरी है। सिर्फ उपयुक्त दिशा में टकराना जरूरी नहीं है कि उपयुक्त दिशा में टकराने पर भी उसमें इतनी ऊर्जा हो कि सक्रिय संकुल बना सके, इतनी ऊर्जा हो अणुओं के पास कि वो सक्रिय संकुल बना सके। यही है टक्करों का सिद्धांत आर्हेनियस का। और अगली बातें, अभिकारक अणु परस्पर टकराकर सक्रिय संकुल तब तक नहीं बनाती है जब तक, जब तक कि वह ऊर्जा अवरोध को पार ना कर सके। तो यह है किसी भी अभिकारक है, अभिकारक को अभिक्रिया उत्पाद बनाने के लिए कुछ ऊर्जा लेने पड़ते हैं, जितनी ऊर्जा लेने पड़ेंगे उसको उसकी सक्रियण ऊर्जा कहेंगे, सक्रियण यानी एक्टिवेशन एनर्जी। तो उतनी एनर्जी जितना लेना पड़ता है उसको कहा जाता है ऊर्जा अवरोध। और ये जो ऊर्जा अवरोध है एक्चुअली इसका थ्रेशोल्ड एनर्जी यानी देहली ऊर्जा के बराबर तक होता है, यानी देहली ऊर्जा से कम ऊर्जा है तो उन्हें लेना पड़ेगा, ये, ये ऊर्जा कहलाएगा देहली ऊर्जा। तो देहली ऊर्जा क्या है सबके बारे में बताता जाता हूं, ध्यान से सुनिएगा। देहली ऊर्जा अभिक्रिया संपन्न करने के लिए अणु में उपस्थित न्यूनतम ऊर्जा, यानी इतनी ऊर्जा जरूरी है कि वह रिएक्शन हो सके, तो उस ऊर्जा को कहा जाएगा देहली ऊर्जा, न्यूनतम ऊर्जा। किसी अभिक्रिया को संपन्न करने के लिए वह न, कम से कम ऊर्जा जिसको उसको लेने पड़ते हैं उसको देहली ऊर्जा कहते हैं। फिर बात करता हूं सक्रिय ऊर्जा। अगर देहली ऊर्जा से कम ऊर्जा है किसी अणु के पास तो उस ऊर्जा को उन्हें लेना पड़ेगा, जितनी ऊर्जा लेने की आवश्यकता है उसे कहा जाता है सक्रियण ऊर्जा। तो सक्रियण ऊर्जा, सक्रियण ऊर्जा बराबर देहली ऊर्जा, कितना लेना पड़ेगा देहली ऊर्जा से कम, तो अणुओं के पास उपस्थित ऊर्जा। तो देहली ऊर्जा से अगर कम ऊर्जा है अणुओं के पास तो उनके जो अंतर होगा वही उसकी सक्रियण ऊर्जा कहलाती है। तो इतनी बातें तो हमारे पास हो गया। अब ऊर्जा अवरोध क्या है, यहां पर इस बात का ध्यान देंगे, ऊर्जा अवरोध वह न्यूनतम ऊर्जा है जिसे पार करने के बाद ही कोई उत्पाद में परिवर्तित हो सकता है अभिकारक। तो ये ऊर्जा अवरोध है, यानी कि देहली ऊर्जा से कम ऊर्जा वाले जो अणुएं होती हैं उतनी एनर्जी पार करना होगा, यानी देहली ऊर्जा के बराबर होगा, तभी जाकर के रिएक्शन हो पाएगा। अब बात करता हूं उष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो उष्माक्षेपी अभिक्रिया का मतलब होता है उत्पाद की ऊर्जा, आ, मैं यहां पर लिख दूं मेरे पास है रिएक्टेंट की ऊर्जा और प्रोडक्ट की ऊर्जा। अगर ऐसा है कि ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया तो उत्पाद की ऊर्जा कम है, रिएक्टेंट की ऊर्जा ज्यादा है, तो उसे क्या कहेंगे? उत्पाद की ऊर्जा कम, अभिकारक की ऊर्जा ज्यादा है, तो उस स्थिति में वो कुछ ऊर्जा दान करता है ऊष्मा के रूप में। तो ऐसी अभिक्रियाओं को जिसमें ऊष्मा उत्सर्जित होती है ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहलाता है। ऐसी अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा अवशोषित होती है, तो यहां पर देखेंगे ई आर ई पी अवशोषित होगा, मतलब उत्पाद की ऊर्जा ज्यादा है रिएक्टेंट से, तब ये ऊर्जा अवशोषित करेगा, इसको कहेंगे ऊष्माशोषी अभिक्रिया, ऊष्माशोषी अभिक्रिया। ताप गुणांक, अगर किसी अभिक्रिया की दर को 10 डिग्री सेल्सियस, सॉरी, किसी अभिक्रिया के ताप को 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ा दिया जाए तो अभिक्रिया की दर दुगुनी हो जाती है। तो यहां पर हम ताप गुणांक शब्द का उपयोग करेंगे। ताप गुणांक, ताप गुणांक है K का मान T डिग्री सेल्सियस हो और K का मान T डिग्री सेल्सियस से अधिक हो, 10 डिग्री सेल्सियस अधिक हो। K मतलब दर स्थिरांक, दर स्थिरांक 10 डिग्री सेल्सियस अधिक तापमान पर बटा दर स्थिरांक T डिग्री सेल्सियस तापमान पर, दोनों का जो अनुपात होगा उसे हम कहेंगे ताप गुणांक। और ताप गुणांक का मान अक्सर 2 या 3 होता है, नॉर्मल अभिक्रिया में 2 होता है, तो इसका मतलब है अभिक्रिया की दर दोगुनी हो जाती है। आर्हेनियस समीकरण पे बात करते हैं। आर्हेनियस समीकरण, आर्हेनियस, तो ये दर स्थिरांक और E की power minus E A by R T के मध्य होता है, इसका समानुपातिक संबंध होता है K is equal to K समानुपाती E की power E minus E A by R T, यानी कि K is equal to A E की power E A by R T होगा। तो ये है आर्हेनियस समीकरण। आर्हेनियस समीकरण का गणितीय रूप जो है वो मैं आगे आपको ले जाकर चल, चल रहा हूं। तो ये होगा इसका गणितीय रूप, log 10 बेस पर K2 by K1 is equals to value हो जाएगा E A by 2.303 R, और यहां पर होगा T2 माइनस यहां पर T1, यानी कि 1 by T1 minus 1 by T2। ये फॉर्मूला है, इसको आप लिख सकते हैं T2 minus T1 by T1 T2, या फिर लिख सकते हो क्या, log 10 base K2 by K1 is equals to EA by 2.303 R T2 minus T1 by T1 T2।
कुछ क्वेश्चंस है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इन प्रश्नों को आप करिए, बना के देखिए। इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं आपको दे रहा हूं, इनको देखिएगा, समय हो चुका है काफी, तो इन प्रश्नों को अच्छे से प्रैक्टिस करिए बच्चों। एक देखिए, बताइए क्या प्रश्न है, 10 डिग्री सेल्सियस ताप बढ़ाने पर अभिक्रिया की दर बढ़ जाती है, कितनी? कितना? अभिक्रिया की दर दुगुनी हो जाती है। सक्रियण ऊर्जा का मान कम होने पर अभिक्रिया की दर कम हो जाता है, बढ़ जाता है, अपरिवर्तित रहता है, ताप से प्रभावित होती है। क्या लिखोगे जल्दी बताइए। इसका जवाब होगा सक्रियण ऊर्जा का मान कम होने पर अभिक्रिया की दर बढ़ जाता है। ये कुछ होमवर्क है और इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखना इन प्रश्नों के साथ। तो क्या अगला चैप्टर चाहिए आपको One Shot में? और इस तरह से आपके एग्जाम की तैयारी काफी पहले एक रिवीजन के साथ हो जाती है। ध्यान रखिएगा, One Shot के साथ आपकी तैयारी कंप्लीट होने लगती है। तो क्या आप इसी तरह से One Shot क्लास करना चाहेंगे? अगर करना चाहेंगे तो मैं आपका हेल्प कर सकता हूं, बताइए, क्योंकि काफी बच्चों का डिमांड था इसलिए मैंने ये सब किया था। तो बताइए, अभी तक तो आपका 3 लाख चैप्टर हो चुका है, अब आगे के चैप्टर्स के लिए क्या करना है वो बताएंगे। ये सारे NOTES को प्राप्त करने के लिए आप हमारे Telegram Channel Vikram Sir help chemistry और मेरा इंस्टाग्राम है विक्रम हेल्प केमिस्ट्री, इनको ज्वाइन करें और ये सारी चीजें प्राप्त करें और सारे NOTES आपको मिल जाएंगे, सारी स्लाइड आपको मिल जाएगी। तो आज की बातें यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।